तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसमें दिखाता हो कि लेटर आपका जब हॉइट कलर हो जाएगा तो यह दूबरा कलर में करने के लिए क्या यूश करना पड़ते हैं तो जैसे कि देखिए जो साइड में जो मेरा फिल स्टॉक एडिटर जो टूल बार है यहांसे मैं इसको वाइट पकर लेता हुदी वाइट हो जूका है फिर निचे आने के बाद में यहाप भी आपको वाइट क्लिक कर देतwalk अब देखिए मैं कुछ भी टाइप करता हो दिखाई नहीं देगा जैसे मैं टायप करता हो Graphics point Graphics point कुछ भी दिखाई नहीं दिया लेकिन मैं जब select करूंगा तब ये दिखाई देगा ये गहा select tool कुछ भी type करने के बाद आपको select tool उसकरना पड़ेगा ये देखेड़े जैसे मैं click करता हूँ ये देखे। इसको अगर मुझे अब ए clear लेकिन अब मैं next अगर कुछ type करूंगा तो फिर्च सबस्कराइब다 यह भी आपको white दिखाए दे रहे तो इसके लिए मुझे करना पड़ेगा मान के चीले मुझे ब्लू कलर में यहां सुदाट है तो निचे में जो प्लू कलर इसको मैं डबल कलिक कर देता हूं में यह रहा यहां पर आकी एकबर आप कि छाधर के विश्जा हो और यह सइर तूल है यहां याप एकबर कीजिए फीद नीचे में इइस तरहDa UP दबल प्लिक करने के बाद ये टूल बार आएगा इस तरह से color space इसको ok करते ही अब मैं कुछ भी टाइप करूँगा देखे सब blue में आएगा यह प्रोब्लेम आया हुए कुछ दिर पहले एक क्लाइन मुझे कॉल किया है वेस पेंगोर से बोला कि दादा आप मुझे इस टैप का कुछ वीडियो बना के दीजिए जिससे की color अगा चेंज हो जाता है तो कैसे लाया जाता है यह देखिए अभी मैं जितना भी टाइप देखिए और आपको दिखाई भी देगा यह देखिए मैं कुछ भी टाइप करता हूँ तो कैसे यह यूज किया जाता आप एक बार देखिए रिपीट किजिए इस वीडियो में एकदम आसान है उतना भी टाप नहीं है कि मैं फिर से एक बार दिखाई देता हो रिपीट करके यह रहा साइड में फिल्स्टोग एडिटर बॉक्स इसमें देखिए मैं वैट क्लिक कर दिया हूँ और नीचे में आके यहाँ पर वैट कर देता हूँ उसके बाद देखिए मैं कुछ भी टाप करता हूँ अधिखाई नहीं देगा जब तक मैं सिलेक टूल नहीं करूंगा अधिखाई नहीं देगा यह रहा अब मैं नीचे से कलर कर देता हूँ रेट कलर यहाँ पर भी आके मैं एक बार रेट कलर को क्लिक कर देता हूँ फिर नीचे आके दूबार यह यूज़ किया जाता है तूल दूसरा तिन नमबर वीडियो में फिर बनाता हो वह दूसरा टूल के उपर तब तक यह वीडियो को एक बार देखिए आप अच्छे से